हेलो व्यूअर्स, zaika India ka YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे साबूदाना के पकोड़े। तो चलिए शुरू करते हैं। डेली और वीकेंड स्पेशल रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। साबूदाना के पकोड़े बनाने के लिए हमने एक कप साबूदाना लिए हैं। इसे हमने दो से तीन बार पानी से अच्छी तरह धोकर पंद्रह मिनट के लिए भिगो दिया था। तो जब भी हम साबूदाना के पकोड़े बनाएंगे तो इसे ज़्यादा नहीं भिगोएंगे, नहीं तो ये चिपचिपे हो जाएंगे। तो सिर्फ पंद्रह मिनट के लिए भिगोएंगे। और अब हम इसमें आधा कप भुने हुए मूंगफली के दाने ऐड करेंगे। तो इन दानों को हम मिक्सी जार में दरदरा पीस कर ऐड करेंगे। और अब हम इसमें ऐड करेंगे उबले हुए आलू। तो हमने चार मीडियम साइज़ के आलू को बॉईल करके अच्छे से मैश कर लिया है। और ऐड करेंगे एक चौथाई कप बारीक कटी हुई हरी मिर्च। तो हमने जो हरी मिर्च ऐड की है वह ज़्यादा तीखी नहीं है। अगर आप छोटी हरी मिर्च का इस्तेमाल कर रहे हैं तो इसकी क्वांटिटी थोड़ी कम कर दें। और ऐड करेंगे एक चौथाई कप बारीक कटा हुआ हरा धनिया। और स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे। साथ ही में ऐड करेंगे हाफ टी स्पून गरम मसाला। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसके पकोड़े बनाएंगे। पकौड़ों को फ्राई करने के लिए हमने तेल अच्छे से गरम कर लिया है। अब इसमें एक एक करके पकोड़े ऐड करते जाएंगे। जितने पकोड़े पैन में आएंगे उतने हम इसमें ऐड कर देंगे। और इनको फ्राई करते वक्त गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे। तो इनकी साइड्स को चेंज करते हुए मीडियम फ्लेम पर दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक हम इनको फ्राई कर लेंगे। तो हमने पकोड़े का जो मिक्सचर तैयार किया है उसकी आधी क्वांटिटी का इस्तेमाल करके हम पकोड़े बनाएंगे और आधी क्वांटिटी का इस्तेमाल करके टिक्की बनाएंगे। तो देखिए कुछ देर तक एक तरफ से फ्राई करने के बाद जब ये गोल्डन ब्राउन हो गए तो हमने इसकी साइड्स को चेंज कर दिया। तो दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन और क्रिस्प होने तक हम इनको मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे और फिर तेल में से निकाल लेंगे। और जो बाकी का मिक्सचर है उसमें से हमने टिक्कियाँ बनाई है और इन टिक्कियों को हम मीडियम फ्लेम पर डीप फ्राई करेंगे जब तक कि ये दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन और क्रिस्प ना हो जाए। तो आप इन टिक्कियों को सेलो फ्राई भी कर सकते हैं। आप अपनी मर्ज़ी से इसके पकोड़े बना लें या फिर टिक्कियाँ बना लें।
तो देखा आपने कैसे झटपट और कुछ ही मिनटों में इतना टेस्टी साबूदाना का नाश्ता बनकर तैयार हो गया। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि ऐसी ही आसान रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।